नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चेनल दोस्तों GST पोर्टल पे एक बहुत अच्छा सा अपडेट आया है जो कि TDS और TCS पर जो फीचर है वो अब अपलेबल अपलीकेबल हो गया है और यह अपने पोर्टल पे यहां पे जो आज का चेंज आया है यह बहुत यूजफ गूल ज़ादा है जो कंपोजिट टीलर बाले हैं तो आएे हम चलते हैं पोर्टल पे यह पोर्टल देख रहे हैं यहां पे शर्पॉर्ट में आज abnorm Lewis में आप return में जब जाएगा तो return में आप देख रहे हैं कि TDS and TCS credit received ये बहुत ही important है TDS and TCS received का जो credit का जो received है ये क्या होता था कि ये question रहता था लोगों के लिए कि जो composite वाले का अगर कोई government supply की है government को और वहाँ TDS TCS काट लिया जाता था government के थूर जमा होता था तो क्या उस credit को हमें देखने के लिए हमें उसे file करने के लिए receive करने के लिए option अपने पास नहीं आया था portal पे हमें दिखाई नहीं दे रहा था तो जो की अब आप दिखाई दे रहा था यहां जाकर कि आप financial year change कर लीजिए और यहां आप search में जब जाईएगा तो आपके सामने यह window खुल के आ जाता है यह window जब खुल के आता है तो आप यहां देखेंगे इस में से कुछ instructions है जो मैं अभी आपको बता दूँ इसमें से यह instructions है कि आप इसे Neal अगर आपका कहीं नहीं नहीं काटा गया है तो आप इसे nil return file नहीं कर सकते हैं, यह आपको करना है, क्योंकि यहाँ पे automatic आपको TDS और TCS details GSTR 7 और 8 से आपको available हो जाएगा, अगर नहीं कटा है, नहीं जमा किया गया है तो GSTR 7 और 8 से तो वहाँ पे nil आएगा, तो nil भरने से कोई फैदा नहीं है, साथ ही इसमें main point जो है, यह है कि इसका कोई भी due date नहीं है, जो three number points है, there is no due date for filing of this form and hence let fee and interest is not applicable, तो जब due date ही नहीं है, तो normal सी बात है कि आपको कोई भी interest या penalty डालने की जरूरत नहीं परेगी, इस return को कभी भी आप file कर सकते हैं, उसके बाद you can file the TDS and TCS credit received from form for M period without filing M-1 period, TDS and TCS credit received, that is you can file M-1 period return after filing of M period return, तो यहाँ पे आपको कहीं दिकत नहीं है, और साथ ही इसका जिस तरह से और सारे return आप भरते हैं online में, उसी तरह से यहाँ भी है जो 500 वाला जो आपको है, जो 500 जब हो जाता है, तो आपको offline utility लेना होगा, तो यह सारे चीजें जो और return में, GSTR1 में जी तरह से आप भरते थे, ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी भरना है, और इसमें भी उसी तरह से JSON file होगा, उसको आप upload कर सकते हैं, तो यहाँ पर यही तेखना है, अगर आपको online करना है, तो आप यहाँ से prepare online में चले जाहिएगा, अगर आपका कटा है, तो automatic आ auto calculated है, यहाँ पर कोई भी चीज नहीं आ रहा है, यहाँ पर इन्होंने कोई ऐसा चीज नहीं किया है, कोई भी Imростyaoire नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ यहाँ तीज टीएस टीजिए नहीं के einen कटा है, इसलिए, अब हम Nil file करने की जड़ोत नहीं है, अगर Otherwise यहाँ पर data होत तो हम इसे proceed to file कर सकते थे या आप यहां से preview निकाल लीजिए अपना जो draft preview आता है वो आप निकालके मिलाने के लिए रख सकते हैं फिर अपना आप proceed to file कर दीजिए जो भी process आपका gstr1 का है तो यह एक बहुत बदलाव था दोस्तों जो कि gstr channel पे अब आ चुका है तो मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और सबसे मेरे बात है कि इसे आप जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकते लोगों को share करिए इससे उन्हें फाइदा होगा क्योंकि new features है तो thank you bye